अस्लाम अलेकुम अस्पाइरेंट्स स्टूडेंट्स उमीद है तुसी ठीक ठाक होगे तुसी मेरा इंट्रोडक्टरी लेक्चर सुने या तो अड़वस्ते पंजाबी लेक्चर बिलकुल नमा और पहली बारी शायद होईगा उमीद गरनामा के ओदे जो तुसी काफी कुछ सिख्या होईगा लेक्चर नो मदे नजर रखते होए पंजाबी इमलादी प्रैक्टिस करो ते नाल दे नाल असी जड़े टॉपिक पढ़ागे शुरू करागे ओना नो लिखना शुरू करो लेक्ड लेक के तियार करो प्रैक्टिस करोगे ते अच्छी तियारी ओजाएगी सब्तों पहले CSI ते टापिक जबां ते जबां दी तरी तेन टापिक्स ने लेकिन आई वाले नसुरी टापिक्स ने मैं आई वाले बाद विजंव Šंळका नो तियार करवाभा पंजाबी पढ़न दा, अपना पंजाबी कल्चर दी रिचनेस दा पता लगदा है, पंजाबी लिटरिचर दी रिचनेस दा पता लगदा है, दूसरा है कि बाबा फरीद पंजाबी जबान दे, सब तो पहले मालूम शायद ने, बाबा फरीद दा कलाम साड़े कोल, इप्तद पजाबी शायरी दा नमूना है और बाबा फरीद दा जवाना आई तो 800 साल पहले दाई सक्रीन शेयर कर रहे हैं सक्रीन वेखो जरा अगवाई किताब पेज नमबर 76 शलोक फरीदी शलोक मीन बाबा फरीदी शायरी दा ना शलोक जिस तरह शायरी दीया मुक्तलिफ किसमाने अर्दू वेज नाजमे गजले कसीता रुबाई ये सी हर्फी इस तरह पजाबी वेख भी मुक्तलिफ असनाफ एदवने जिन वेखो बाबा फरीदी शायरी नो शलोक दनादिता गया है शलोक सिन्फ बाबा फ्रीद ने इजाद नहीं की थी बलके बाबा फ्रीद तो पहले भी हिंदी शायरी विच संसिकरत शायरी विच शलोक दी रवायत मौजूद सी दुनिया दी कदेम तरीन किताब रिख वेद ओदिविच शलोक मौजूद ने कुछ ज़्यादतार तास्र इस किसम दानदा है कि जड़ी मजबी शायरी दीनी शायरी या इखलाकी शायरी होंदी है उन्हों शलोक के ले अजन्दर बारहल नुगे वेखने 80 शलोक दी डेफिनेशन सब तो पहले 80 बाबा फ्रीद ता जमाना 1188 तो लेहके 1280 तक बाबा फ्रीद बारे पंजाबी दे मारूफ शायर मिया मुहम्मद बख्ष याद रखो बाबा फ्रीद सब तो पहले पंजाबी दे क्लासी की शायर ने और मिया मुहम्मद बख्ष और इस तो बाद खाजा गुलाम फ्रीद आखरी क्लासीकल पोईट्स ने मिया मुहम्मद बख्ष ने अपने किताब सैफल मलूग दे अखीर विच अपने तो पहले दे पंजाब अच्वेंजा शायरा बारे एक एक दो दो तो सीफी शेर तारीफी शेर लिखे ने ओ बाबा फरीद बारे फर्मादे ने अवल शेख फरीद शकर गंच आरिफ एहल वलायत हेक हेक सुखन जबान हो दीदा रहबर राहदायत बन्यादी तो और दे एक वड़े शायर मिया मुहम्मद बख्ष ने दूसरे वड़े शायर बाबा फरीद नो ट्रिब्यूट पेश की किता है उनने शायरी वारे अपनी राए पेश कीती है उसी अगर एदे तो क्वेस्टिन शुरू करोगे ते वड़ा अच्छा इंप्रेशन एक्जैमिनर दे होगेगा जी शेयर वेखो शेयर तो मुराद की है अबवल सब तो पहले शेख मुर्शद नो कहने ने रहबर नो क केंदे ने फरीद शकर गानी सब तो पहले मैं अपना मुर्शद अपना रहनमा शेख फरीद शकर गानी दा जिकर करना मा आरिफ एहल वलायत जो आरिफ ने यानि सूफी ने आरिफ में मारफत के दर्चे होते फाइज बंदा लग अला दी पिछान शनाफ रखन वाला बंद अहल वलायत वलीनों केंदे ने अल्ला ता दोस्त तो पहले मैं बाबा फरीद दी तारीफ करना मा जिकर करना मा जिना ने जो सूफी सी मारफत दर्चे होते फाइज सी ते अल्ला ता दे मुकर्रब बंदे सी वली सी हिक हिक सुखन असी साड़े सेंट्रल पजाब वेच एक वन एक बूले आ जान दा है लेकिन पाड़ी डाइलेक्टे मिया ममद बख्षता मीर पूर अजाद किश्मीर दे रहन वाले सी उते एक दी बजाए हिक बूले आ जान दा हिक हिक सुखन यानी एक एक गलबात एक एक बान तो अदा होया, साड़े वास्ते की एहमियत रफदाए, रहबर रा हदायत, साड़े वास्ते रहबर ही ये, ते हदायत दा जरियाए, इस तो बाद जी सब तो पहला पॉइंट तारफ हुएगा, तारफ दी हैडिंग देओ, या ना देओ, एक्जामिनर ने पेपर वेच जड़ा भी क्वेस्टन पुछया हुएगा, बाबा फरीद बारे जिस तरह दी भी स्टेटमेंट उन्हें दिती हुएगी, तुसी उन्हों मदे नजर रख दे हुए, नजर आंदा इस थाबित करो, या क्या देगा, बाबा फरीद पंजाबी जबान दे, पहले शायर दे, उन्हों दी शायरी दिया, नुमाया खसूसियात बेहन करो, बारहल जिस तरह दी भी क्वेस्टन स्टेटमेंट हुएगी, तुसी उन्हों मदे नजर रख के अपना सेस्टे टापिक, हर टापिक दे शुरू वेच, दो, चार, छे, लाइन्स देट पैराग्राफ है, असल वेच जो हुई तारफ है, तुसी उन्हों दे फोकस करना है, पहले पैराग्राफ तो बाद जड़ा दूसरा पैराग्राफ है, एथो लहके, तकरीबन डेड पे जुत याद रखो, ऐसे रफ एसबास ते दर्ज कीते गए ने, कि तुसी जड़ी परसनेलिटी, जड़ी क्लासिकल पोईट नो स्टडी कर रहे हो, उदे बारे इंफर्मेशन मिल जाए, अदरवाइज पेपर दी रिक्वाइरमेंट नहीं है, हाँ, एदे विचों दूसरी चीज, एक ते ऑप्शनल है हो गया कि तुस तो अनू उस शायर बारे इंफर्मेशन मिल जाएगी, लेकिन कंपल्सरी जड़ा इदे विचों उत्वाड़ा अब्जेक्टिव टाइप त्यार हो जाएगा, याद रखो, इदे विचों साथ आठ दस क्वेस्चन ऐसे ने, जड़े अ इस नेक्स्ट पॉइंट पढ़ागी, जड़ा अब्जेक्टिव टाइप वाला है, यादी जर्नल दसागा, वेखो, तारफ बाबा फरीद मजाबी जबान दे, पहले मालूम शायर ने, उनना दा कलाम साड़े को मुझूद है, इस जुमले दा की मतलब है, इस जुमले दे म पॉराद ऐवे के बाबा फरीद तो पहले वी शायर है सी, उनना दा एका दुका शेर सानू मिलता है, और बाबा फरीद दा शेर टेक्निकली, फनी एत्बार नाल, फिक्री एत्बार नाल, इनने खुबसूरत पोइटरी है, कि ऐसी कह सकने आ, कि बाबा फरीद पहले शायर नहीं सी इनना तो पहले जरूर शायरी होंदी रही होएगी लेकिन साड़े तक पूंच नहीं सकी। नहीं सी इनना नहीं सी इनना तो पहले जरूर शायरी होएगी लेकिन साड़र शायरा शायरी होईगी बाबा फुंच नहीं सकी। हांसी और मुफलिफ इलाकियां विच बावा फरीद ने स्टे की ता उत्थे भी तबलीग दा कम जारी दिया और बावा फरीद ने इना इलाकियां विच अपनी तबलीग नाल इसलाम दे नौरानी शमानू हमेशा लई रोशन कर देता बस जी इना तारफी पैराग्राफ इस तो ज़्यादा तुसी नहीं लेखना एजरा नेक्स्ट मैं पढ़न लगां सिरफ तो अनूर दसन लगां कि एदे विचो तुसी किस किसम दे अब्जेक्टिव तियार करने ने वैसे एट दी एंड जिते शार्ट क्वेस्टन अब्यक्टिव टाइप्स दिते होए ने ओदे विचे स्वाल अलग तो तियार कीते गए ने तुसी उत्रों भी पढ़ सकते हो मसलिन कह सकता है बाबा फरीद दा असल ना की सी इना दा असल ना मसूद फरीद देन ते गांज शक्कर एना दे अलकाबाद ने जड़े लोका ने एना नुदा देते बाबा फरीद दा अलाका मुल्टान दा नस्दीकी कस्वा कोठेवाल कोठेवाल ना दे कोठीवाल, खोतुवाल, कोठुवाल इस तरह दे कोई ती बती ना सी आज कल मुख्किकीन ने रिसर्च कारके साबित कीता है कि जिस बेंड वेज बाबा फरीद दी पैदाइश भूई सी ओधना कोठेवाल अब्यक्टिव वेज भूश सेलता है और आज कोठेवाल कस्वा आज काल भी मुल्तान तो अठारावी किलो मीटर दे फासले दे चड़ दे पासे यानि इस्ट साइड संद बुद्ला रोड उते आबादे बाबा फरीद 1888 नो पैदा हुई इनना दे वालदा साब दे जमाल अदेन सुलेमान सी इनना दे वालदा साहिब देना कुरसं बीबी सी और इनन दे दादा जी देना काजी शुईव सी इनने इप्तदाई तलीम अपनी वाल्दा सहवा को लोग हासिल कीती और बाद विच फिर मुल्तान दे मारूफ आलमे दीन हदरत मौलाना में नहाजुत देन तिर्मजी दे मदरस से विचों कुरान, हदीश, तफसीर, फिका और सारे मुरविजा अलूम पड़े पेज नमबर 77 आए थे उना बाबा फ्रीद नो वेखिया थे गैर मामूली बच्चा महसूस की था सो उना ने मुखात्व करके पुछिया की पढ़ते पहे हो बाबा फ्रीद ने जवाब देता नाफे हाज़ा बफ्तियार का की ने फिर ना नो छेड़े हा जिस तरह बच्चे नो बंदा मजाग कर लेंदा है प्यार ना के ए नाफे नो कोई नफा भी देवेगी नाफे ता लपसी मतलब है नफा देड़ वाली बाबा फ्रीद भी कुछ थोड़ी बहुत रोहानियत रखते होंगे फोरण पहचान लई फोरण उनना दी गल रियलाइज की थी और बोले जवाब देता के मैंनो इस किताब तो नहीं बलके तो आड़ी जाद तो तो आड़ी सोबत तो फाइदा मिलेगा सो उनने बाबा फ्रीद ने बाबा फ्रीद नो अपने मुरीदी वेच लेल लेया और हुकम देता कि तुसी अपनी दीनी तालेम मुकमल करो और फिर बाद वेच मेरे बुल देली आज़ना बाबा फ्रीद ने अपनी तालेम मुकमल करना तो बाद देली चले गए और अपने मुर्शद खाजब अक्तियार काकी दी वफाद तक उते ही रहे मुर्शद दी वफाद तो बात वाकस आ गए लेकिन उना ने मुल्तान स्टे ना कीता वो दी बजा है के मुल्तान वेच ज़रूरत नहीं सी मुल्तान अल्रेडी पीरानाल कोर सी मुल्तान दे हवालेनल प्रोवर बे के मुल्तान पीरान दा शेहर है या पीरानल पोरे बाबा फ्रीद ने महसूस की था मैंनों किसे ऐसे बैकवर्ड एरिया वेच जाना चाहीदा है जिते हाले तक कोई तबलीग कोई इसला नहीं पहुंची लाजा उना ने पंजाब दे एक बैकवर्ड एरिया अजोधन जन्नों आजी कल मौजूदाना पाक पतने अब्जेक्टिव वेच क्वेस्चिन पोछ लेंदा है अजोधन जाके डेरे लाले और उते लखा हिंदुआनों गैर मुसल्मानों मुसल्मान कीता वो थे ही रहे सारी जिन्दगी 1280 वेच वफात पाई अजोधन यानि पाक पतन वेची दफन ने हर साल पाईंतों लेया के दस मुहर्म तक इना दा उरस्त बनाया जानता है बावाफरीद दे हवाले ना तेरे किताबाना ना आंदा है सामने पहली रात अल्कुलूब, दूसरी असरार अल्या और तीसरी फवाइद सालिकीन बरहाल जी है औजेक्टिव टाइप वास्ते वे तुसी लेखना नहीं सिर्फ पहला पैराग्राफ लेखन तो बात तुसी दूसरा पैराग्राफ दूसरा तो अड़ा जड़ी हेडिंग आवेगी बावाफरीद दी शायरी ते शायरी दा मौाखस मैं मुक्तसर करना तफसील तुसी आप पढ़ लेना तुसी आते सिर्फ है लेखना है कि बावाफरीद ना सिर्फ सूफी बज़र्ग सी बलके शायर भी सी मौबलग इसलाम भी सी उनने शायरी जड़ी कीती ओए एक ते मकसद लोका दी इसला सी और दूसरा इसलाम दी तबल शलोक बोल या बावाफरीद दी शायरी दे ना को याद कीता जन्दा है बावाफरीद दी कलाम दा सोर्स माखस की इसाटे तक के में पहुंची दो जो मिले तुसी लेखने ने वैसे आप पूरे पेज उते नेक्स पेज उते तफसील देती हुई है मैं जबानी दास देना बावाफरीद दी शायरी दा सोर्स साटे गोल सिखा दी मजबी किताब गुरु गरंद साब है गुरु गरंद साब बाबा गुरु नानक साब जड़े सिखमात मजब दे बानी ने जना दा एहद 1499 तो लहागे 1568 ताके उनने अपने मजब दे लोकां वास्ते कमपाइल कीती सी और एदे वेच मुख्तलिफ लोकां दा कलाम दर्चे बाबा गुरु नानक साब दी ने एदे वेच मुख्तलिफ लोक जना दा कलाम शामल कीता है उदे मुसल्मान वी शामल सी हिंदू भी शामल दे और बोदे जमनल तल्ला कर खनवले लोग भी शामल सी दो मुसल्मान श जिस पे लोना किताब कंपाइल कर रही सी, वो सिखा दे, सुरी, वो बाबा फरीद दे सजादा नशीन, यूँके बाबा फरीद दा आहद यारा सुटासी तो लह गे, बारा सुटासी ताके, और गरंच साफ दर जमाना तकरीबन दो सुपजा साल बाद दाए, लेहाजा ओ जि शामिल कीता, और गरु गरंच साफ ओदो तो लहके, आज तक उसे तरह as it is छपदी आ रही है, इस जड़ी मौजूदा हत्मी शकल है, और गरु अर्जन जी सिखा दे, पजवे गरु, गरु अर्जन जी ने सोला सो चार वेच गुरु गरंच सावरों अजोकी शकल, मौजूदा शकल वेच एडिट करके महफूज कीता सी, बाबा फरीद दा कलाम भी मजबी किताब विच शामिल होन दी वज़ातों, महफूज हो गया, अदर्वाइस बाबा फरीद दे हम असर जिनने भी शोरा सी, य एडिटर नो कहने ने एडिट करन वाला तद्वीन करन वाला तद्वीन कर, बाबा फरीद दे कलाम नो मुफ्तरिफ लोका ने एडिट कीता है, यानि गुरु गरंच सावरों विचों लेके, ट्रांस्क्रिप्ट करके, गोर मुखी तो शामुखी विच करके, उनों एडिट करके, कंपाइल करके, शाया करवाया है, लेकि काफी सारे मसायल और वल्गियां सी, मुख्माद आसफ खान साव ने उस सारे सोते होई कलाम मदे नजर रखके, गुरु गरंच सावरों मदे नजर रखके, एक अथेंटिक, एक मोत पर और एक मुस्तनद नुस्खा तियार कीत आए, जिन्नों आख्या बाबा फरीद ने ना दिता गया है, सो याद रखो बाबा फरीद दे कलाम ता सोतन हार मु오मद आसफ खान और बाबा फरीद दा सोते होया सब्त मोत पर कलाम मुomद आसफ खान दी क אתה आब अख्या बाबा फरीद ने नेक्स जी शलोग दी तारीफ शलोग की होंदा है डेफिनेशन मुख्तसर लिखनी है जी तफसील जी नहीं जाना क्योंकि आए डारेक्ट साथे टापिक दा हिस्सा नहीं है सिर्फ है टापिक शुरू करन तो पहले सरस्री जे आउदे बारे इंट्रो देना है बाबा फरीद दी शेरी सिन्फ शलोग के मौमद असर्फ खाने अपनी किताब आखिया बाबा फरीद ने विच शलोग दी जड़ी डेफिनेशन कीती है ओधे मुताबक शलोग दो या दो तो वत मिस्रियां वाली एक एज़ाई नज़ा मेजे नो किसे अल्ला लोग ने लिखे आए इस विच मौज़ू दी गयाद नहीं रब्दी हम तो लहके सरकारी मशीनरी दे जलम दे जबर नो मौज़ू बनाया जा सकता है जी स्टुडेंट्स उमीदे समझ आगी होएगी तो अनू पहला तारफ का पैराग्राफ दूसरा बाबाफरीदी शायरी ते शायरी दा माख़स तीसरा शलोग दी तारीफ एतनो हैडिंग तो तो सी एक पेज तो ज्यादा नहीं लिख लेगी साथा सेकंड पेज तो स्टार्ट हुएगा टापिक और ऐवला शायरी दे मौजवात मैं नू हैडिंग देती हैं लेकिन तुसी हैडिंग ओ होई देओगे जड़ी तो अनू क्वेस्टिन स्टेट्मेंट पुछी जाएगी अगर होगे बाबा फ्रीद दी शायरी दा इखलाकी ते मजभी रंग बेहान करो फिर तुसी हैडिंग देओगे बाबा फ्रीद दी शायरी वेच मजभ दे इखलाकियाद दा रंग अगर होगे बाबा फरीद दे शलोका दे मौजवाद बियान करो ते तुसी फिरे नो इस हेडिंग नो चेंज करके शलोका दे मौजवाद करते होगे बाबा फरीद दी शायरी नो ओवराल पढ़ दे होया दो बड़े मौजवाद सामने आदेने पहला इसलाम दी तबलीज ते दूसरा इखलाकिया दा दर्स इस तो लावा ऐस सारे मौजवाद लिखे हो इने जिनानों सी थले डिसकस करने जा रहे हैं एक तुसी पड़ लेना सब तो पहला मौजव सब तो पहली हैडिंग तो अड़ी सब टॉपिक्स विच बनेंगी तसवफ याद रखो मैं आएदे विच कोई तक्रीबन 14 पॉइंट्स देते ने और हर पॉइंट विच दो दो तिन तिन शलोग दर्ज कीते ने आए वराइटी दे तोर दे इस तरह कीता है क्योंकि स्टूडेंट्स चांद आएंगे उदे कोल मटीरियल दी उदे कोल टेक्स्ट दी वराइटी होगे तुसी सिरफ पेपर नी रिक्वाइर्मेंट दे मताबिक आठ तो दस पॉइंट्स लिखने ने तरीका कारे हुई होए नेक्स्ट दूसरी हैडिंग जिवें ए तो आठे समने वजबत दूसरी हैडिंगे फिर ओधी एक्स्प्लेंशन पहले दे होगे शेर पोड करोगे तो दूसरी हैडिंग कंप्लेट हो जाएगी यसी वन बाई वाइन ने वेफने या मैं हर हैटिंग दे वेज़ दो दिन शे पूरें और दिस्कस कीते होı इने, देते हो है, उन्हों ऐसे डिस्कस करने है, ताके तो अनू थोड़ा समझ आजाए, फिर तो अनू जडा हो दिफ़ जो ज्यादा अच्छा लगे, समझ समझ आजाए, असान लगे, उनों दुसी वेच गोट करना बाकी स्किप कर दे जाना याद रखो आट तो दास पॉइंट और हर पॉइंट वेच एक एक शेर एनफ है जी सबतो पहला टापिक जी तसवफ तसवफ की होंदा है दीन दी अमली सूरत नो तसवफ कहन देने याद रखो वैसे तसवफ होते बहुत कोजी लिखिया गया है तसवफ होते जखीम किताबा मौझूद ने वी वी जिल्दा विच किताबा ने अजरत दाता का जी बखश दी जखीम किताब कश्फल महजूब तसवफ दी बेहतरें किताब मननी जान दी है लेकिन असी एके सिर्फ मुटसर लेखना है क्योंकर असी सिर्फ एक तसवफ डिसकस नहीं कार रहे असी ओवराल बावा फ्रेज दी शायरी नो मौजवाद नो डिसकस करना है लेहाजा सानो नो माइन दा कोई आठतास ओदे मौजव देने पहन गे और आठतास शेर वोट करने पहन गे जा तो समाज वेच एखलाकी कदरादा खात्मा हो जानता है ते बज़रगा ना त्याँ दी दिया बज़रगा ना त्याँ दी दिया कदराद काइम कर्मानवल हो जानता है इस तरीके नूँ इस गाल नूँ तुसी इस तरह समझ सकते हो आज कल यह में साथ इस सोसाइटी वेच वेखो की हालाद ने साथ वेच बरदाश्ट नहीं है टॉलिरंस नहीं है साथ वेच एक्स्ट्रीमिजम इंतहा पसंदी हद तो ज्यादा बद गई है कोई एक दूसरे नो वेखना पसंद नहीं करता हर कोई अपने मकासद मदे नजर रखता है वो कैंदे ने जिस तरह दा मौल पेश आ जाजाए जो तो नफसा नफसी पहा जाजाए जो तो लालेसनेस हो जाजाए जिस तरह एक दूसरे दे पिछान शनाफ खत्म हो जाए ते फिर की होंदा है अल्ला ताला देको जो मुकर्ण बन दे यानि हाज कालते दौर विच भी सूफिय अकराम दी बड़ी जरूरत दे जिस तरह सूफिय अकराम ने आज तो आट सो साल पहले हाजार साल पहले जो तो हिंदोस्तान परे सगीर वेच इसलाम आया साथे सूफिय अकराम ने अपने हुस्न और अखलाक नाल अपने अमल नाल, कॉल नाल, फेल नाल लोका नो मतासर की ता बिल्कुल उससे तरह आज भी जरूरत है कि कोई ऐसे लोग होन जड़े सुसाइटी नो मुत दिल करन, इतदाल दिल है किया जी, जिस विले इस तरह दिया, एक्स्ट्रीम इजम आजन दाए ते फिर की होन दाए अल्ला लोग मुकर्ब कीता हुआ कोई सूफी बज़र्ग दीन ती असल रून अमली ता और दे अपने जिन्दगी वे चिफ त्यार करता है एक्से फोकस करो जी, अमली ता और दे अमल नहीं है साड़े को लाजिकल साड़े को गल्ला बहुत ने साड़े को मसले बहुत ने साड़े को वास बहुत ने लेक्चर्स बहुत ने योट्यूब पर ही पई है, सोशल मीडिया पर ही आप है, किताबां पर ही आप है लेकिन मसला है वे किसी जोग कहन नहीं हो करते नहीं और ज़ता कसी फोद नहीं करागे, कोई दूसरा होते तो फाइदा नहीं चोक सलदा, कोई दूसरा उन्हों फालो नहीं कर सलदा, सुफिया एक रामदा वतीरा तरीका की सी, ओ केंदे नहीं सी है, उन्हां जबान तो केंदी बजाए, अपने आपनोँ अमली तौरते, रोल मॉडल बना आगे, लोका सामने पेश की था, और लोका नोँ फिर केंदा नहीं बेहा, लोका ने से राफना नोँ फालो गी था, और सिधे रस्ते उते आगे, तसवफ बारे मुक्तलिफ लोका दियां, मुक्तलिफ अलाग अलाग डैफिनेशन ने जड़ी एक मिक्स, मिली जुली तारीफ है, वो को जेस तरह दिये तसवफ हो इलम जेदे नाल, नफस दी सफाई, इखलाग दी पाकीज़ी, नफस यानि इनर पियूरिफ़केशन, नफस दी सफाई, अंदर ली ते बार दी दुनिया दी तामेर ते तशकील, नफसानी खायशाद दा खात्मा, जाहर दे बातन दी इसला, यानि अंदर बार एक कर लेना, डुयलिटी खतम कर देना आला इखलाकियात दर्स दे दिलनू गयर उल्ला तो पाक कर लेना यानी, तो अड़िया सारीया तवक्वाद उमीदा, रब दाला दी जात तो इलावा किसे दूसरे नाल मनसूब या वबस्ता ना होन, ऐस सारीया तो अड़ा सारे ता सारा दारों में दाथ सिर्फ और सिर्फ अल्ला ताला दी जात वेच होए, ऐस सारीया चीज़ा तसवफ कहलां दियाने, जी यासी तसवफ दी हैडिंग दिती, एथो दाक तसवफ दी डैफिनेशन लेफ दिती और असी बावा फरीद दी शायरी वेच तसवफ वेख ना है किस तरह आया है याद रखो, ऐवला एक्स्प्लेनेशन तश्रीव वाला फार्मेट नहीं है असी एथे शेर लेख के उदी तश्रीव नहीं लेख नहीं जाये असी हो दी तश्रीव पहले लेख नहीं ठीक है जी मैं शेर बाद वेच पड़ागा लेकिन शेर दी ग्राउंट तो उनों पहले दसागा बस दन्वेख को बावा परीद आला एकदार आला कद्राँ आला वैल्यूज दे हामिल बावामल सूफी बज़र्ग ते तसवफ दे रस्ते दे पांदी यानी मसाफर सी आप शरीयत दे असूलां ते हुक्मा दी सकती नाल पैर भी कर दे ते दुन्यावी लोग लालच तो लोग लालच नों ही कहन देने बहुत दूर सी अपने सारिया दुन्यावी लगज़तां नों त्याग दिता सी गाफल कर दें दियाने और दूर कर दें दियाने बाबा फरीद इस सवाले ना फर्मान देने जी पहला शलोगों के जी मैं पढ़ागा वेखना तुसी है बिल्कुल आसान है लेकिन चूंकर आट सो साल पहले थी जबाने इस पास्ते तो अनुशाय थोड़ा अजीव और मुश्कल लगी फरीदा लेकिन मैं लाजमी कहना के जिस वेले मतलब समझा देयागा दूसरी वारी समझा आट दूरत नहीं पहेगी फरीदा शक्कर खांड निवात गोड माखियों माजा दोद इदे विच्छे सुईट्स दा दिकरे फरीदा उना दना आए फरीद शक्कर तो आनो साब नू पता है खांड चीनी नूँ कहांदेने निवात मिस्री नूँ कहांदेने एभी चीनी टाय भी होंदा है किसे कीमियाई हमल ना लोगिया क्रिस्टल्स बना ले जांदेने मिस्री गोड पताई सावनू माख्यूं हनी शैद नूँ कहांदेने माजा दोत माजदा दोत वा एफरीद शक्कर खांट नवात गोड माखियों माजा दोत सबे वस्तू मिठियां धल में वेचों ने दी विजाहत खुद कार देती है दूसरे मिस्ते वेच सपे सब सारियां तमाम वस्तू कहन देने वस्त नूँ चीज नूँ शै नूँ आइटम केंदा उत्ते जड़ियां छे आइटम्स का दिकर कीता है और सब दियां सारियां मिठियां ने सुईट्स ने एक दूसरे तो वादके ने एक दूसरे तो ज्यादा खोश जाएका ने लेकिन राब ना पुजण तोद राब तक तोद तुम्हें पुजण पोंचन तनू जाले ते लफसी मतलब वेको ऐ फरीद शक्र खांड निवात गोड माकियों माजा दोत सारियां मिठियां चीजाने अगर तो इना वेच वलत जाएगा इना दिजाएकियां वेच फास जाएगा तो गाफिल हो जाएगा लेकिन इना छे सुईट्स तो मुराद है थे जाते जिन्दगी लग्जिरीज जिन्दगी दियां असाइशां ले आ गया है कि ए बंदे अगर तो जिन्दगी दियां असाइशां वेच खुब जाएगा मगन हो जाएगा मस्त हो जाएगा तो गाफिल हो जाएगा तो गाफिल हो जाएगा दूर हो जाएगा एकनो उन्चन नहीं दें दिया बलके राब्तों दूर कर दिया ने ठीक है जी बनियाती तो और दें देवेच एह मैसेज दिता गया है हुण उन्हें बाबा फ्रीज ने तरीका का रह क्यों इफ्तियार कीता क्योंकि उते मुखातब तबका बिल्कुल अनपड़ सी बिल्कुल जाहिल सी उन्हें उसे वाए अपनी मदर टंग तो हो कोई जबान नहीं सिया दी इस पस्ते उन्हें ने ऐवला तरीका का रह इफ्तियार कीता हुना जरी अच्छे स्वीट्स ने किचन आइटम्स ने किड़ा बंदा जड़ा बच्पन तो लाहकी इना नलवा नहीं पैंदा ल्याजा उन्हें लोगा ना अपना आल्माना का नहीं वक्राया बलके ओना लोका ना आप पे हलागे खोद अर्बी दे माहिर सी, फार्सी दे माहिर सी, इना दे फोरफादर्स जड़े ने सेंट्रल एशिया तो माइगरेट कर गिया है सी, फार्सी स्पीकिंग सी, लेकिन उना ना मकसद तबलीव सी, मैसेज़ के नवे करना सी, अपने थाग नहीं सी, अच्छा जी वैसे थे हार टापिक वे चेक एक शेर मोर देने ना थे, लेकिन तुसी अगर दो लिखना चांदे हो, कोई स्टूडट केंदा है नहीं, जी मैंनू दे शेर याद ने, मैं जरूर लिखा गा थे, याद रोको फिर उदी ग्राउंट पहले बढ़ानी पवेगी, बसकर नहीं शेर कोट करना है, उन्या थे, मैं शेर पहले पढ़ना माँ और एधी ग्राउंट पहले किस तरह बढ़ी है, वो असी बाद विच पे खागे, एंजी नहीं करना कि तुसी उत्ते तसवफ दी हैडिंग दे कि थले तेन शेर तसवफ रिलेटेड जिड फ्रीदा रोटी मेरी काठ दी, काठ लकड नू क्यांदे ने, ए फ्रीद मेरी रोटी लकडी दी बनी होई है, इना बरेकिया जन्दा है कि बारा साल तक एना ने जंगल बेच चला गशी कीती सी और उस दोरान अपने पेट नाल लकडी दा टुकडा बन के फिर दे रहे, जा लावन मेरी पोख, लावन सालन नू केंदे ने, पिंडा फावेच आज भी लफ्स बोले आजन्दा है, आम तोरते शोरबे वाले सालन नू, ए फ्रीद मेरी रोटी लकडी दी बनी होई है, और मेरी पोख मेरा सालन ने, पोख यानी गूख, एन्ज गया सकते हो कि मैं अपन थेदा जवाब की लिख देने, ये ना खा दी चोपडी, चोपडी यनी देसी की लगी होई रोटी, आईकल देसी कि उठारा सो रुपे, दो हजार रुपे किलो है, ओ असाई शात वे चांदा है, ये ना खा दी चोपडी, जड़े चोपडी रोटी खान, जड़े असाई जिन्दकी या दूसरा पॉइंट वदत अलवजूद तसब्वदाई नजरीया है सब्तु आहाम नजरीया है इनु और्दू वे चर्बी वे वदत अलवजूद वदत के अंदे ने सिंगल एक वन नू वजूद के अंदे ने जिसम नू यानि यह तो मुराद है कि जो दर्या समंधरा दा वजूदे ऐस सारियां चीजां वजूदे वाहिद यनी अल्ला तो बढ़ियाने इस नज़ियन उंफार्सी वेच ए, हमा उस्त केंदेने हमा यनी हर शे उमीन वो यनी अल्ला ताला सत्मीन है यनी सब कुछ अल्ला ताला है इते बारे अब्जेक्टिव दा सुवाल जी है अक्सर पोछ लेंदा है याद रखना वादतलवजूद दा नजरिया शेख मुहयुत देन इबन अर्बी ने स्लामी दुनिया वेच मतारफ करवाया सी इबन अर्बी साथ बगदार दे रहन वाले सी 1240 इसवी विच फौथ होई सी बावा फरीद 1288 विच फौथ होई सी तकरीवन हम असरी ने और इना बारे किया जानदा है कि इबन अर्बी ने वादतलवजूद दा नजरिया हिंदोस्तान तो डैके कहे सी याद रखो बादतलवजूद युनानिया को अलवी सी मिसर वेच वी सी हिंदोस्तान वेच वी सी पुराणा नजरिया है लेकिन इसलामी दुनिया वेच इबन अर्बी ने नो मतारफ करवाया सी किया जानदा है कि 1222 अहद सी तेवन अर्बी खुद हिंदोस्तान आया सी और एथ ते जड़े उल्मा एकराम सी एथ ते जड़े दानशवार सी मुफक्रें सी होना को लो इनने तलीम तर्बियत हासल कीती सी हालागे मुसल्मान नहीं सी या इसलाम दो तक नहीं सी पूंचिया या आम नहीं सी एथ तो है सारा नजरिया ठिंकिंग थाट लेके बगदाद गए और फिर जखीम किताबाँ कोई बारा बारा जिल्दा निया किताबाँ ने फसूसल हिकम ते फतुहते मक्या एना तखलेकी ये डिटेल नहीं लिखने जी उक्तसर लिखो तसवफदा सब तो हम नजरिया वादत लवजूदे जिन्नों अबन अर्बी ने इसलामी दुनिया वेच मतारफ करवाया इस नजरिया दे मताबग सारी काइनात वजूदे खुदा यानि अल्ला तो पैदा हुई राबसोने ने अपने आपने आपनों मुक्तलिफ सिफाद वेच जाहिर कीता लिएज है सारी काइनात वेच जो को जो भी मौझूदे वो समझो अल्ला ते वजूदा हिस्सा ही अग्या मिसाला ने जी पढ़ लेना मसलां सूरज तो मुराद अल्ला ते जात है और बाकी जिनने किरना ने, नूर ने, लशकारे ने आपके हर शैया तो मुराद ओधियां सिफाद ने इसे तरह एते समंदर तो मुराद अल्ला ते जात है और बाकी जो को जो भी है समझो ओधि जात का हिस्सा ने वादतल वजूद दे नजरिये नो पाने मजी इतनी एक आयत तो तकवियत मिल दीये वन्नाहनू अकराबू इलई हिम इन हबलिल वरीद ते असी इंसान दी शारग तो भी नेडेयां इस आयत नो बाबा फरीद ने अपनी शायरी वेच वेको किस तरह बयान कीता है फरीदा जंगल जंगल क्या भामें ए फरीद तो जंगल वेच क्यों पौण रहे हैं क्यों फेर रहे हैं क्यों अवारा गर्दी कार रहे हैं वन कंडा मूड़ें वन कंडा मूड़ना यनि जड़ी बूटियां जाडियां एम प्रापर वे विच रस्ता बना आके टोड़ना जंगल वे टोड़न वास्ते कोई प्रापर रस्ते नहीं होंदे लियाजा जंगल जगर तुसी फेरना है अवारा गर्दी करनी है ते फिर तुन वन कंडा खुद मोड़ना पैना है हटाना पैना है जगा बनानी पैनी है चल देल वेच वस्ता ही आलिये पजाबी वेच देल नू कहन देने हेरता भी कहन देने ही यड़ा भी कहन देने ही आलिये वी कहन देने तेनों लफज आजी का लमत रूप ने असी नहीं बोल दे कंग्रेदी लफज ह-e-a-r-d-heart ने सारे आनू खतम कर देता है जंगल क्या आई बन्दे जंगलाविज फिरन दी जंगलाविज फिर टोर के राबत आला नहीं लबदा बलके राबत आला दे तेरे देल वेच बस्ता है अपने अंदर चाती मार नो आला नजर आ जाएगा ठीके जी आई ना भी लिखो कोई मसला नहीं कुरान भी जी आयत ना कोड़ कर बना है फरीदा खालिक खल्क में यानि वायत वजूता नजरिया समझो कि ये ऐ फरीद खालिक यानि अपनी मखलूक वेचे नजर आंदा है या लग ते जल्वे उदियां मखलूकात वेचे नजर आंदेने खल्क वसे राब मां इस काल तो दूसरे तरह करना हुए ते लग अपनी खल्क वेच और खल्क अपने मखलूक अपने खालक दी वज़े तो पिछानी ज़न दी है लफ्स मां और ठल्ले लफ्स नजर आ ए पुरणे अमलाए मां में नु कहिंदेने ते नहीं नु कहिंदेने मनदा के इस नु आखिए या पहले मिसरे वेचे उनने ए तैय कर देता है कि हर शैविच अल्ह ताला है उन्हों दूसरे मिसरे जवाब की देंदा पर आए मंदा किनों कही है चुछ कि असी ते तै कर लेया फर्स कर लेया मन लेया मफरूजा कायम कर देया कि हर शैविच अल्ह ताला मौजूद है उनसी अगर किसे शाय नो बुरा कहने है ते अधा की मतलब है कि असी इंडिरेक्टली अल्ला ताला नो बुरा कहने है मंदा किस नो आखिये जहां तिस बिन कोई ना जहां जब तिस बिन यानि उसके बिना अल्ला के बगएर कोई ना कोई नहीं यानि अल्ला-त-अला तो बगैर जदो कोई शैख है भी नहीं, कोई शैख ऐसी नहीं, जटे अल्ला-त-अला ते वजूद चीज बुरी नहीं है, कोई भी चीज काबले नफरत नहीं है अल्ला ताला ने हर चीज दा एक मुकामों मर्टबा तै कीता है और सानु चाही दासी उन्नों, उदे मुकामों मर्टबे तो पहचानी है नेक्स जी, तीसरा टाप्टिक, इश्क हकीकी केड़ा इश्क, जड़ा नफस परस्ती तो अग्गे निकल जए, जड़ा अल्ला ताला ती जात नाल होए जिदे विच खुद घर्दी ना होए, जिदे विच नफस परस्ती ना होए नफस परस्ती और खुद घर्जी तो अगे लंग जानदा है जिस पर ले बंदा फिर उ इसके हकीकी वाल सफर करता है और एदी सब्त वाला शकल अल्ला ताला ती जात नाल विसाल यानि विसाल अल्ला ती जात नाल दो सूर्थां जी एक ते बंदा खौत हो जाए तो ओ अपने असल नाल अपने मालक नल जाके मेल जानदा है बाद वे तो उनकाम जाबागा लज़िया अलस्तो बिरभे को मगे शायरी वेच चाहिएगा दूसरा तरीका है होंदा कि जिन्दगी वेच रेंदा हुए ही बंदा अपने अनक्सानी खायशात मार लवे खतम कर लवे और अपने आपनों मुकमल दोर दे अपने खाल के है की की दे रहमो करम दे चाड़ दे बाबा फरीद की कहांदे ने जी एशेर वे को कोट करन तो पहले दो लाइना वेचे दी विजाहत बंदा या इनसान जिस वे ले तिकर अपने कलब दे नजर नूँ यानि अपने देल ते अपने नजर नूँ सुच्चा दे पाथ साफ ना कर लवे और अपने आपनों पहचान ना लवे और रबताला दी जाद नूँ नहीं पिछाण सकता परमाँ देने फरीदा जे तूँ अकल लतीफ ऐध जे कंडिशनल अजर अगर अगर आजर अगर अच्छी अकल देती ये अकल लतीफ ता तरज्मा अश्रफ मखलूग देन चिरक हो एफरीद अल्ला ताला ने तरनो सब तो आला अकल दे के अश्रफल मखलुकात बनायाए लिया जात तेरी जिमादारी की ये काले लिख ना लिख पहला लिख लफस जड़ाए ता मतलब है टूराइट लिखना तहरीर करना कोई चीज और लिख केंदेने अंग्रेजी वेच ऐसे नो और पंजाबी ऐसे नो लेख केंदेने किसमत नो भी केंदेने तहरीर नो भी केंदेने लेकिन एथे अलामती तोरते की मुराद नामाए आमाल ऐ फरीद अल्ला ताला ने तरनो अच्छी अकल दे के पेजिया है तो अपने नामाए आमाल बेचे काले करतूत बुराईया दर्जना करवा की कौनसेप्ट है जी किरामन कातबे इन दा कौनसेप्ट कुरान में जीजना देता है कि साड़े सज्जे और खबे दोनो मोड़े आथे एक एक फरिश्टा अपना मुकामो मर्तबा पहचान और अपने नामाए आमाल नो बुरे कमानाल सिया कमानाल काले करतूतानाल खराब ना कर बलके की कर अपने गिरेवान में सिर निवा कर देख य before बन्दे कज़ी अपने गिरेवान में ज्ञांक के देख कि अला त tra ने तैनो की मुकामो मर्तबा दे के पे जिया है और तू दु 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 द्यु दु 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 रहा कि अपनी आखरत वास्दे की कर रहा है नेक्स्ट जी मुर्शद दा जिकर सबफ़ दे रस्ते हो दे टोरन वास्ते मुर्शद बड़ी अहम हस्ती हुंदा है मुर्शद दा की कोंसे अपने ऐसा बंदा ऐसी शख्सियत ऐसी परसिनलिटी जड़ी ना सिरफ तो अड़ी दुनिया ते हवाले ना कामयाबी दा बाइस बढ़ें बलके आफरत विच भी तो अनों कामयाब करवाए उनों मुर्शद देने पुरान मजीद विच डायरेक्ट मुर्शद था कोई आयत या हदीश विच भी कोई खास जिकर नहीं है लेकिन लोका ने को जायता तो इशारे कड़े ने मसले ने काये थे एए एमान वाले हो मेरी राल अबन लई वसीला तलाश करो एथे वसीले दो मुराद होना मुर्शद ले आए बरहल जो भी कोई आफरी दू लाइना वेको एजड़ा के शेर को उट करन जा रहे हो दी विजाद बुरे दे पैड़े बंदे दी मिसाल बिल्कुल एंजी ये जिमें छपड वेच हाथ मारे हां कोजी हासल नहीं होंदा सेवाए चिकर दे अच्छा जी बाबा फरीद आए शेर इंतहाई बिल्कुल अनपड बंदियां वासते वे और जड़े दे वेच सिंबल्स होना यूज कीते ने ये भी पेंड़ू बंदियां दो वादे नहीं कोई नहीं जान सकता छपड हर पेंड़ वेच होंदा सी और साफ पानी दा चश्मा भी हर बंदा वाकफ है अफरीद कोई ऐसा सर्वर कोई ऐसा पाक पानी दा चश्मा डूंड जथो तनू लबबे मिले हासल हो वाकफ केंदेने वस्त नू पिछे लफस अफसी पड़े आसी वस्तू ऐते लफसों ने यूज कीता है वाकफ दूना का मतलब एक कोई ये चीज शे अफरीद कोई ऐसा सर्वर यनि साफ पानी दा चश्मा अच्छा जी सर्वर ते छपड एक दूसर था उल्ट ने सर्वर बैता हुआ साफ पानी ते छपड रुका हुआ डेट बाटर एफरीद कोई ऐसा साफ पाणी ता चश्मा टूंद लब जितो तेनों कोई कामदी चीज मिले छपड ढूंडे क्या हुवे चिकड डुबे हाथ छपड वेचे हाथ खमारेगा ते सिवाए छपड तो तेनों कोई हासल नहीं होएगा एते जी छपड तो मुरादे जड़े आजकल दे जाली पीर और जाली मुर्शद ने और सरवर्ड तो मुराद ने कामल मुर्शद खाजा बख्तियार काकी वर के मुर्शद जिना बाबा वरीद बनाया शाह नायत कादरी वर के मुर्शद जिना गुले शाह जैसी हस्ती पैदा की थी छपपर ढूंडें किया थे आज़का दे जड़े पीर ने जाली पीर ने उसी रोज टीवी प्रोग्राम वेफ दे उसरे आम किरार उन्हा संदा प्रोग्राम है उन्हा रोज कोई ना कोई जाली पीर बे निकाब की का हुँदा है खेर नेक्स जी मुर्शद दे हवाले नाली दूसरा शेर खाजाब अख्तियार काकी साहब जड़े ना दे मुर्शद सी जिसवे ले उन्हानों अपने बातरी तरफियत वेच लेया दे बाबा फ्रीद नो इस तरह मैसूस होया जिस तरह मा अपने बच्चे नो अगोश वेच लेलन दिये बाबा फ्रीद दुनियादारी दे हवाले नाल और अपने मुर्शद दी पना दे हवाले नाल दोना दा कंपैरिजन इस शेर वेच दस्ते ने कोज ना बुझे कोज ना सुझे दुनिया गुझी भा कोज ना बुझे कोज ना सुझे दुनिया गुझी भा साई मेरे चंगा कीता नईता हमपी तच्छा आह कोज सूज बुझ नहीं है कोज सुझाई नहीं दे रहा कोज समझ नहीं आ रहा कुछ ना बुझी है कुछ ना सुचे यानि कुछ वे सुजाई नहीं दे रहा दुनिया गुझी भा दुनिया बेलकुल भा आगनों कहनते ने गुझी पोशीता छुपी होई कहनता दुनिया बेलकुल इस तरह जो मैं छुपी होई आग होई मैंनों दुनिया वेच कोई सूज बूज रही सी, कोई सूज नहीं सी रहा, कोई समझ नहीं सी आ रही कि अचानक की होया, साही मेरे चंगा कीता, मेरे मुर्षद शाह नायत कादरी ने मेरे नल ने की सोरी, बाबा बुले शाह दे मुर्षद दना ले आ जेता है मेरे मुर्षद खाजा बख्तियार काकी ने मेरे नाल नेकी की ती और मैंनो नहीं तां नहीं तो हम भी मैं भी मैं भी दच्छां सड जाना जल जाना अहाए अफसूस केंदा मेरे मुर्षद ने मेरे नाल चंगा की ता नहीं ते मैं ते इस गुजी दुनिया दी आग वेच जाल के भसम हो जाना सी यानि मेरे मुर्शद ने मैं तो दुनियादारी दी इस आग विच्छों बचा के महफूज कर दे नेक्स्ट जी दुनिया दी बेसबाती पंजबा शेमा सत्मा अठमा पॉइंट्स मिल दे जुल देने तुसी इना विच्छों के कर लेना सिलेक्ट इस तरह तो अनुज़रा सेलेक्शन वेचा सानी दवेगी क्योंके कोल 14 ने तुसी 10 लेख देने दो तेने दे विच्छों रामनल स्केप को सरी देने अके जी बिल्कुल आसान शेर दे मैं टेक्स्ट नहीं पढ़ागा सिरफ शेर तो आडेनाल रेडिंग करागा तुसी शेर पढ़ोगे ते शेर समझोगे ते उतली जड़ी विजाहत लिखी हुई है तो अनुँ अपने हाँ समझा देगी फरीदा कोठे मंडप माणिया उसा रिंदे भी गए पूडा सोधा कर गए गोरी आपए फरीदा कोठे कोठे कोठा केंदे ने जी आम छोटे जये दोटा इमार देदे करनो काड़का साथे वेचाम तौरत आज कल भी मुआवरतन पेंड़ा था वेच बोले आजन्दा जी मैं कोठे चात रहे हमां या मेरे कोठे बारशनाल देग पए ने उर्दु वाला कोठा नहीं है उसरा नाम होना सब लब्स से परीदा कोठे मंडप मेला नू कहां दे ने महल म माड़िया हवेलिया नू कहते ने हवेलिया यानि कई कई सो कनाल कई कई सो एक कर दे जरदारिया उस हो जाए या बनी काला हो जाए कोज भी हो जाए ओ माड़िया मुराद ने एफरीद कर महल और हवेलिया उसार दे यानि तामीर करते करते भी गए उसार इंदे भी गए या और इस चीज़ दा एहसास ही ना होया, पूरा सोदा कर गए, कि ऐत सब चूट है, ऐत सब चूटा सोदा सी, ऐत ऐसा चूट सी, यानि ऐसी सारी जिंदगी है, महल ऐहा वेलियां बनादे रहने है, कदी सा डनाल, कुछ जाना है दे विच्छों, हर बंदे नूँ ओही कबर दी जगा नसीब होनी हो भी अगर अल्ला चाहेते, जड़ी एक फकीर नो मिल दी ये, ओही बादशाह नो मिलेगी, गोरी आप है, गोर कबर नो कहांदे ने, गोरी मीन, गोर में, कबर में, कबर विच्छ आप है, ऐसारी जिंदगी कोठे, महल, माणियां तामीर कर दे, कबर वे चाह गए और इस चीज दा इदरागी नहीं हो सक्या, के ऐसापते चूट सी, ऐसापते आर्जी सी, ऐसापते फना होन वाला सी, नेक्स्ट, फरीदा कोठे मंडप माणियां एत ना लाई चित, एफरीद कोठे मंडप माणियां नाल, दिल ना लावी, एत यनि एत इनके साथ चित लाना, दिल लगी करना, एफरीद कोठे, यनि करानाल, मकानानाल, महलानाल, हवेलियानाल, दिल लगी ना करें, क्यों ना करें, क्योंके मिट्टी पाई अतूलमी, मिट्टी अतूलमी अनमयर्ड, तूलमी होंदा है मयर्ड और अतूलमी अनमयर्ड, कोई ना हो सी मिद् हिसाब मिटी खल ले चला जामेगा कोई हवेली, कोई महल कोई मकान तेरे किसे काम नहीं आवेगा नेक्स जी बड़ा खुबसूरत शेद रुखडा लफ्ज एदा कीवर्ड और रुखडा रोख नू कहन देने दरफ्ट नू कहन देने रुख, उदी तसगीर उदा छोटा रुखडा एदे दो मुरादे पौदा कंदी उते रुखडा दर्यादे किनारे दी जमेन नू कंदी कहन देने दर्यादा किनारा कंदी उते रुखडा, दर्यादे किनारे हो गया पौदा, किचरक बनने धी किछ रख किन्ने चेर तक या तेन लफसां दा मुरकब एक लफसे आज काल यूज नहीं हूं दा लेकिन तुसी वेखो के लिसानी तश्कीलात दा समाना ओधों भी सी यानि उस वेले भी लिसानी लिंग्विस्टिक्स दे हवाले ना अक्सपेरिमेंट्स हो रहे सी उना तेन ल देना इता मतलब है मुतमईन रहना काइम रहना खड़े रहना एफरी दस दर्यादे किनारे हो गया दरफ पोदा किनी देर तक खड़ा रह सकता है तो अनुस हैं समझ आई हैं दर्यादा किनारा है पानी दा तेल फलो कच्चा मिटी दा होदा किनारा है पोदा बिलकुल बिल्कुल उसे तरह बिल्कुल आर जीए फरीदा कच्य पांडे रखीए, दूसरे मिस्टरे बिच दूसरी मिसाल, कच्य वरकन मिटी दे बने हुए पांडे जनानों आगे विच पकाया ना गया हुए, किचर किना चेर उतला किचरक से, किनी देर तक किनी चिर तक थलमा किच्चत दो लखसादा मुरकब किना चिर नीर पाणी नो कहने ने एफरीद कच्छा बरतन पाणी वेच किनी देर रहा सकता है और दर्या किनारे हो गया दरफ किनी देर खड़ा रहा सकता है इना चीजानों मते नजर रखते हुए अपनी जिन्दगी दा खुद अंदादा कर ले तुसी कोई एक शेर देखना है जी जड़ाना चुछा लगे आखरत दे फिकर फरीदा चार कमाईया हंड के चार कमाईया सम आफरीद जिन्दगी दे चार दिन हंड केंदेने to use हंड आना इस्तमाल करना चार दिन इस्तमाल कर ले फिर टूर के गुज़ार देते और चार कमाईया सम सम केंदेने सोन नो सो के यानि गफलत विछ गुज़ार देते लेखा रब मंगे सिया ला तेरे को लो लेखा यानि हिसाब किताब मंगे सिया तेरे तुम से मंगेगा तु आयों केड़े कम ऐ बंदे तैनों केड़े कम वस्ते पे जैसी और तु की करके आया है उस वे ले तेरे कुल कोई जवाब नहीं होएगा गुन्यादी तो और दे बंदे नो जंजोड के उठान दी कोशिश कार रहे ने के जिंदगी चार दिन दी ये वेखदे वेखदे गुजर जाएगी अपनी आखबत अपनी आखरत वास्ते कोई अमल कठे कर लाएगी जे जाना मर जाएए गुम ना आएए अगर मैंनू पता होंदा मर जाना है सबनू पता है कि इनू नहीं पता मर ना सर्वेज बाबा फ्रीज ता मकसद है कि पता होंदे बावजूद सी अपने कांग ते जून नहीं रिंगर दे बेलकुल इस गाल नो पुलाई बैठे है गुम ना आएए सब नू पताए गुम केंदे ने रदे अमल में अच्छा तुसी बाल जमीन ते मार दे दो दुबारा फड़ दे ओ तो गुम केंदे ने एफरीद जो पता होंदे मर जाना है तो बारा नहीं हाना गुम नहीं हाना चूठी दुनिया लगना आप बन जाईए ते मैं हर्गेज इस चूठी दुनिया नल वबस्ता हो के अपना आप जाया ना करता नेक्स जी घरूर दे तकबर दी निंदिया बड़ी खूबसूरत आयत को आने मजीती वला तमशी फिल अर्जी मराहन जमीन उत्या कड़ा करके ना चलो बड़ा खूबसूरत शेर फरीदा खाक ना निंदिये खाक मिटी नू कहले निंदिये बुरा कहिए ऐ फरीद मिटी नू कदी बुरा ना कहिए क्यों अगे खाकू जेड ना कोई मिटी जैसा खाकू मिटी जेड जैसा वर्गा कोई नहीं है क्यों नहीं है अगे फिर नाल ये नो अपने पैरा वेच रख दाए रोंद दाए मोया उपर होए कि अन्दा इस मिटी जैसा कोई नहीं हो सकदा कि जड़ी सारी जिंदकी साथ इस पैरा थले रख दीए मरण तो बात जदो कोई सानो संभालन वास्ते त्यार नहीं होंदा एहो मिटी फिर अपने अदर छुपा लें दिये बना दे दें दिये लेहाजा मिटी दा अदर और इफ्तराम करना चाहीदा है आज सोचना चाहीदा कि अतिकल नो इस मिटी नल बढ़े होए हैं और इस मिटी वेच मिलके फिर मिटी गो जाना है फरीदा मन मेदान कर टोईटे बेला एखला कियाता दर से जी बड़ा खूबसूरत टोईटे बे और मेदान एक दूसरे दे आपोजिट ने मुतजाद ने मेदान प्लेन सर्फस ते टोईटे बे यनि उच्छी नहीं जगा एफरीद अपना मन मेदान कर ले प्लेन कर ले हमवार कर ले कादे नाल जड़ी हैं तेरे देल वेचिक कदूरता ने बोगदे हसदे कीना नफरते जैलसी ए मुनाफ़कते डूइलिटी ए सारा कोई खतम करके कहनता अपने देल ने प्लेन हमवार कर ले अगर तो भे कर लवेंगा अगे मूल नाफशी तेरे सामने हरकेज नहीं आवेगी दोजख संदी भा संदी मीन दी की का की के भा आगनू केंदे ने केंदे अगर तो अपना देल साफ कर ले तो जड़ी आग तेरे ते हराम हो जाएगी राबदी याद अल्ला ताला ने बंदे नो अपने जिकर वास्ते बंदगी वास्ते अबादत वास्ते पैदा कीता ओधी मिसाल बड़े खुबसूरत पंजाबी कल्चरल देंदेने कूक फरीदा कूक तू जेयों राखा जवार कनग बाजरा जवार सारी आजनास ने पुराणे जमाने वेच कनग दिया सोगलत इन्दी नहीं सी लोग की जवार ते बाजरा भी खुराग अनाईदे दौरते इस्तमाल कर दे सी बाजरा और जवार जिस पे ले पाक जान देने, दाने लाग जान देने, सिटे बन जान देने ते एननू परेंदे या तो बचान वाक्ते राखी करने पेंदी है एक राखा मुसलसल दिन राख इनना दी हिफाज़त करदा है और मुँ विचो या कू कू दिया हावासां लांदा है जिस तरह चोकी दार विसल देनदा या हावास लांदा है कि परेंदे डार के ओड जान लेज़ा ओदा है अमल बगएर किसे गफलत तो बड़ा मुस्तातीन आल हर वेले जारी रहनदा यानि अगर ओगफलत करेगा तो परेंदे फोरण सिटे चोग जानगे एक बगफरीदे दे विच कहा रहे ने कि आप अपन्दे जवार दे राखे दी तरह तैनों भी चाईदा है जप लग टांडा ना किरे तांडा यानि तना जेदे होते सिटे लगए होंदे ने यानि ज़ो तक फसल वड़ नहीं लई जान दी तलफ नहीं कार लई जान दी उस वेले तक तप लग कूक पुकार उस वेले तक राखे दी जिमादारी एको मुसलसलों दी राखी करता रहे यह थे टांडा तो मुराद ए इंसान दो लगता होते मतवादन बैलंस खड़ा इंसान जिस फिलिसा मुख जांदे ने धड़म करके डिक पेंदाए जाबला के टांडा नागी रही यानि जदो तक बंदे दी जिंदगी खतम नहीं हो जांदी यह नों चाहिदा है के मुसलसल हर सानल बगयर किसे घफलत तो लगता दी जिकर करदा रवे फरीदा तिना मुख डरामने तिना उनके ए फरीद उना दे चेरे मुख फेस चेरा खौफनाक हो जांगे जिना विसारेओ ना हो जिना लगलादा ना भुला देता विसार देता भुला देता ऐसे लोकानू एथे दुख घनेरे या इस दुणिया वेच भी घनेरे यानि खने बहुत जादा दुख परदाश्ट करने पहन जी अग्ये ठोर ना थाओं और अगली दुनिया वेज़ भी हो दे वास्ते कोई परापर ठोर एकाने नू केंदेने थाँ जगा नू केंदेने गनाद दर्स बड़ा खुबसूरत जी रुखी सुकी खा के ठंडा पाणी पी फरीदा वेख पराई चोपड़ी ना तरसाई जी अल्ला तरा ने जिस हाल वेच रख्या होया है उससे हाल जराजी रहना चाहिए है किसे दूसरे राज सुर्फ चेरा वेख के शपेड़ा ना अल अपना मू लाज नहीं करना चाहिए चोपड़ी और पिछे जड़ा लफ़ चसी है चोपड़ी पढ़या सी और जड़िया सुईट्स छे पढ़या सी है ना सारी या तो मुराद असाइशात दें सिंदगी यानि राजी पर रजा रहना चाहीदा आ लाज जिस हाल वेच रखे होते वेच राजी रहना चाहीदा नमाज दी हमियत दे तेनेश लोग ने जी नमाज पारे तुझी सारी दो चार दाइना आराम ना लेख सकते होते विजाहत देती हो ये कोई एक शेयर कोट कर देना उठफरीदा वजू साज उठण तो मुराद ऐसे सवेरवल इशारा है उठफरीदा वजू कर साज कर सोब नमाज गुजार सवेर दे नमाज पढ़ जो सिर साइना ने में बाबा फरीद कह रहने कि जड़ा सिर अल्ला ताला दे हजूर नहीं जुगदा ने में जुगदा सो सिर का पोतार तनुच जई दा कि उस सिर उतार दे बाबा फरीद दे हाच कोई तलवार नहीं सी लेकिन वैसे समझान दी खातर दास रहे ने कि जड़ा बंदा अल्ला ताला दी बंदगी दी खातर सवेरे उठके उदे हजूर सईदा रेज नहीं होंदा उनों जीन दा कोई हाक नहीं फरीद बेन माज़ा कुट्या एना पली रीद वेखो कि ने सब तलवाज इस्तमाल कीते ने लेकिन अपने वस्ते ए फरीद कुट्य ए अच्छा तरीका नहीं है ए भली रीद नहीं है कभी चलना आया पंजे वक्त मसीद तनों पांजे बारी मसीदे हों हयालसला कहके बुलाया जण दाए हयाल सला कहके बुलाया जंदाए लेकिन तू कदी वी चलके मसीदे नहीं गये ओट्ट फरीदा सुतिया चाडूदे मसीद एथे भी सुबादी नमादवाल इशारा है कहाए स्वे होयाए बन्दे ओठ जाग और जाके जो मैं मसीद चाड़ूंगल साफ कीती जांदी है तो भी अपने आपनों साफ कर तू सुता रब जागदा तेरी डाटे नाल परीद केंदा इस चीज नो याद राखके तू सुता होया है लेकिन रब ताला जाग रही है यूंकर रब तखती नहीं सुनदा उनों ना उंग आंदी है ना निद आंदी है आखरी ये खुबसूरत है तेरी डाटे नाल परीद यानि ऐसी सारे दावा करने है कि जी मैंनो रबताला दी जात नाल बड़ा प्यार है ताड़े तो मुराद है थे अला काला दे सिफाती नामा विचो जबार दे कहार और जबार दे कहार दो सिफाती नाने ये लेकिन याद राखे कि यह दे नाल तो प्यार मा बंदा दावा कर रहे है उदिशिफ्ट जिते रह्मान रहीम फदलो करम करन वाला है उद्धे जबार्दे कहार भी है तेरे को लो सक बदला लवेगा जाद्धी नफी बड़ा भूपस्वरत शेर अफरीदा काले मेंडे कपड़े काला मेंडा बेस अफरीद मेरे कपड़े लबास काला है और मेरा पहनावा बेस बेस मीन बेस वी काला है और कहने मेरी यह हालत मेरे गुनामा बदामालियां दी वज़ात होए गुनाई पर यहा मैं फेरा मेरे गुनावादी बज़ा तोए लोग कहें दरवेश लोग केंदा गल्थ फैमी दर शिकार ने जड़े में नो दरवेश और पड़ा ओंचिया हुई हस्ती समझ रहे दे बरदाश्ट थे हुसने सलोग बार्मा पॉइंट ज़रूर लिखना है जिसके अपनी करता है अपने कार जाईए तो इस तरह दे जाहिल बंदे अनो अवाइड करके अपने कारता रस्ता लवें पैर दे ना दे चुम बलकि उल्टा उना ना एक्सक्यूस भी तो खोदी कार लए अच्छा यार मैं नो माब करो उदी की वज़ाए उत्ते सारी तफसिल देती हो ये कुरान दियायता हवाला भी है कि जाहला नाल बहस विचना पहो नेक्स्ट फल्सपाय है आथ बड़ा पुपसूरत पॉइट जी जरूर कोड करना है फरीदा मैं जाने या दुख मोझ कूँ फरीद मैं समय दासी मैं यहीं दुखी है दुख सभाय जाग लेकिन गया आपने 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 उजजदे तौरते राखके वेख्या ते अंदाजा होया करकर एहा आपके एद दुख तकलीफ परशानी मसायल ते करकर दा मसला नहीं चोथ माजी वेखो बंदा चले आप चों जणे आपने आपने वस्ते कीते हों फरीदा अमल जो कीते दुणी वेच दरगा आए काम ओ दरगा यानि अल्ला दी पारगा वेच सिरफ ओ होई अमल काम मान गे पंदरवा जी राजी बर्रजा आखरी आप सबारे मैं मिलें मैं मिलें सोख होई हदीस कुद्सी ये जी हो दा हवाला है शेर वेच हदीस कुद्सी ओ ओ हदीस जोड़ी अल्ला तारा दा फर्मान होई लेकिन नवी बाक सबस्सालम ती जबानी साड़ तक पहुंचिया होई पुरान विच मोजूद ना होई हदीस कुद्सी कहला दी आपने आपनो अपने आपनो फोद नो समार ला ठीक कर ला ते तनो मैं मिल जा मांगा मुयस्तर आ जा मांगा और मैं मिल जाना मांगा सुखी हो जाना है फरीदा जे तू मेरा हो रहें सब जाग तेरा होई आप फरीद अगर तू मेरा बंदा पढ़ जाएं मेरे मताबक जिन्दगी बसर करें ते सारा जाग तेरा होईगा तुसी मिसाला वेख लबो दाता गांजबक्ष बाबा फरीद मुहिन देन जिश्तियज मेरी वो बंदे ने जेना अपने आपने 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 अल्ला तरह दे मताबक कर लेया और आज पूरी दुनिया उना दी कर भीता है एंट जी तुसी दस पॉइंट्स लिखने ने बोर देने ना फोन के बाकी चायसते छाड़ देयो जबान दे बियान और मुक्दी गाल जरूर लिखने है तुसी पॉइंट दस नहीं लिख सकते है पांचवी लिख देयो मिसाल दे रहे हैं कि तुँ आनू फो लगे याद नहीं जी उमीद है तो अनू लेक्चर बेलकुल समझ आया हुएगा मैं बर्पूर कोशिश की थी है कि थोड़े ये वक्त वेज़ तो अनू सारा समझ आजए जड़े मुशकल लगए अखीर विच वकेमलरी देती हुई है तुसी अनू कंसर्ड कर सकते हो फिर भी अगर कोई मुशकल हो ये ते तुसी अपना क्वेस्चन अकैडमी तक कनवे का सकते हो मैं तो अड़नल फिर वाटसेप काल करके या जूम ते कुनेक्ट होके जवाब दे आगा अल्लाहफिज